नमस्कार मैं नमीज करिंपेतामडी फ्रॉम क्लास एट डिये सेंस अकेडमी आज मैं आपको एक ऐसी काहनी शुरान जारी हूँ वह काहनी मुझे बहुत पसंद है उमीद करते हूँ आपको बहुत पसंद आएगी यह काहनी है एक ऐसे राज्य की जहां पर हर पांच साल में र सब्सक्राइब लोग सोचते हैं कि अब नए राजा किसको बनाएजाब आता है कि हमारे राज्य में एक ऐसा आवयक्ती है जो बहुत ही चत्र और चालाक है वह हमारे राज्य के द्यान अच्छे से रखेगा सारे गाम के लोग उसके पास जाते हैं तो फिर वह वो बंती करत वो मंत्री से तुरंट बोलता है कि क्यों ना इस जंगल को परिवर्तन किया जाए कुछ ऐसा वनाया जाए कि यह जंगल रहने हो तो फिर पास साल में राजा बहुत करामती चीजे करता है एक साल में राजा उस जंगल में जो फतना जानवर थे उनको हटवा देता है दूसरी स तो राजा बोलता है कि जो पहले कर आए थे उन्हों ने तो ऐसी टाइम वियर्थ किया था ता नए नए कपड़े पैने में और मजे करने में और मैंने बहुत परिवर्तन किया उस जंगल को रहने योग बनाया था मैंने मेरे टैंशन थी परिशानी थी कुछ जंगल में जहां पांस साल बाद मुझे भेज दिया जाएगा जहां पर कोई जीवन नहीं है उदर मेर को भेज दिया जाएगा यह इस से सीख मिलती है इस कहानी का यह शीशक है कि टाइम का सदुप्यों करना चाहिए ना कि दुरुप्यों